पूंगोस को इस पर बोलना चाहिए अरुनाचल प्रदेश में रविवार को भूगन के जटके महसूस किये नेशनल इंस्टिटीट ऑफ सी स्मोल लॉट्री के मताबिक अरुनाचल के चांग लॉंग में दुपाहर तीन बचकर च्छा मिनिट पर भूकम के जटके महसूस किये इसका केंडर चांग लॉट्री सरकार पर हमला करने का एक भी मौका नहीं छोड़ते मोधी सरकार पर लगतार वहां हमला वर रहते हैं पंगरसान सब राहुल गांधी ने एक बार पर कॉरोना वैक्सिनेशन को लेकर मोधी सरकार को आड़े हतो लिया राहुल गांधी ने अपने ट्वीटर हैंडल से ट्वीट कर टीक करन्ट को लेकर सरकार को खेरा पूर्व केंड्रे मंत्री और कॉंगरस के वरिष्ट नेता सल्मान पुर्शीद रवेवार को काशी पहुंच रहे जोरान पत्रकारों सुवी बाच्चीत में उन्होंने केंड्रे मंत्री इसमर्ती इरानी के बयान और लली तेश तिपाठी के प्रकरण पर अपनी बात प्र प्रकी सल्मान पुर्शीद ने इसमर्ती इरानी के दियो बयान पत कहा कि पहले शिकायत यह रहती थी कि सारा काम अमेठी में ही हो रहा है अब यह रहा जाता है अमेठी में कोई काम नहीं ही राजजुनीती से सन्यास का एलान करने के बाद ट्रिंड मुल कॉंग उसमें शाम मुख्मंट्री अशोग गयलूत ने पजाब के नीवर्तवान मुख्मंट्री कैप्टन अमरंदर सिंग के स्तीफी के बाद उमेठ चताई कि वे आगे भी कॉंगर्स पार्टी के तोका आगे रख कर काम करते रहेंगी गयलूत ने कैप्टन अमरंदर सिंग को सला भी दी कि वे ऐसा कुल कदम ना उठाएं जिससे कॉंगर्स पार्टी का नुपसान हो फशमदंगाल के राजपाल जंतीर धंकर ने फिर सीयं मंताव एनर्जी की सरकार पर हमला बूला राजवतायो को आधार बनाकर राजपाल में मंता सरकार के अधकारियों को टैक करते हुए मंताव एनर्जी का निशाना साधा बता दे पेशके दो माहा से चुप्टी के बाद राजपाल ने फिर से मंता की फलाफ ट्वीट करना शुरू कर दिया है मंताव प्रदेश के राजपाल मंगुभाई पतेर ने शुरूरस मारक में सश्रश्चत्र सीमा बल भुपाल एकड़मी के कारेकर में शिर्कत की अकड़मी की और से आजादी के 75 पे अमरत महत्व ने साइकल प्रैली निकाली च्वारे इस प्रैली को राजपाल मंगुभाई प्रदेश के चिकता सिक्षामंत्री विश्वास सारंग ने शरापंदी को लेकर माहोल बनाना जरूरी है वहीं बरते देंगू के मामले को लेकर हंत्री ने कहा प्रदेश में जंचाकुपता के साथ सभी व्यवस्ताइं की गई है इन दोर में केंड्रे मंत्री नितिन गटकरी ने मुखवंची शिप्रासिंग चाहान के दान्जबा शेत्र बुधनी को भी बड़ी सौगादी जले से लेका नस्टुला गंच शेत्र में खुशी की लहर देखी गई दरसल गुरुपार को केंड्रे मंत्री गटकरी के पसिती में प्रदेश में नौँजार पांसु सब्सक्राइब की लागत से चौतिस सड़क पर यूजनाओं का लोगरपंश लान्यास किया जो स्मंपुद्धनी को नैशनल हाईवे से जोड़ने के लिए प्रजानी में उजनले के नागता में कुरुना गाइडलाइन के तहित गड़पती प्रतिमाओं का पसरजन किया जा रहा है वहीं पर शासन की ववस्ताओं ने सभी रवासी संतुष हैं सबसे खास बाती प्रतिमा का पसरजन करने के दौरान भक्तू की भापनाओं का खयाल रखते हूश शदालू की बापा का बसरजन कर रहे हैं और उनकी सुरक्षा का खास ध्यान भी रखा गया खबर सतना जिले के कोठी से जहांके ग्राम पंचायग मौहार में मूलबु सवधाओं को लेकर ग्रामेड़ों ने प्रतिशन किया ग्रामेड़ों का कहना है जन्पत्यनिती चुनावती दौरान आसवधाओं को दूर करने का आश्वासन देते हैं लेकिन चुनाव जीतने क कैदी की आलाज के दौरान मौत हुई जिसके बाद मृतब की परिजनों ने जमकर हंगामा किया कि अमुप्थान शेत्र का रहने वाला आरूपी धर्वीन पर पडिल कई धाराओं में जील में बंद था चानक तबद बिकरने पर जीद वर्शासन ने कैदी को से लास्पताल में भर्ती कराये लाज के दौरान कैदी में नम तूर दिया दिवास के बागली में 18 सितंबर को भी हत्या का खुलासा करती हुई पुलिस ने दूआ रूपियों को ग्रफ्तार किया बताय जा रहा है बरजाई पंचायच के एक उठना मार्ग पार हरी सिंग की अग्यात लोगों ने हत्यकर दी मामली की तफ्तीश करने पर पता चला हरी सिंग का शराफ पीने के दौरान उसके दोस्तों से ववाद हुगया था तब ही उन्होंने मिलकर हरी सिंग की हत्यकर दी पराद हुगए चास जार कैश और लगव आठ लाख रुपाई के सोने चांदी के जेबरात परहाद साब कर दिया खटनार के दाहिंदा में धूलकोर्ट स्कूल के निलंबिच सिख्षक खुझूल अचाप डॉक्टरों से अवध वसूली करते हुए पकड़ा गया निलंबिच सिख्षक और उसके साथी के खिलाफ देड तलाई पुलिस चौकी में अवध वसूली का केस दर्स किया गया है वन्वभाग की टीम ने पंधा घर में चाप अमारा इस दोरान वन्वभाग ने डू रेक्टर मशीन और एक बार हासिंगा की सिंग बरामत की है साथी वन्वभाग ने बहुत अधित मात्रा में साब़ों की लगली भी बरामत की रना की धनेटा रूट पर पॉजी के घर में हुई डगेटी का खुलासर करते हुए पुलिस ने तीन आरुपियों को ग्रप्तार किया जानकारी के मताबिक 13 सितंबर को पॉजी शत्रुभने सिंग तूमर की घर पर गदमाश्टों में धावा बूल दिया इस दोरान उन्हे पॉजी की पत्नी और बेटी की मार पीट करते हुए उन्हें बंधक बना लिया और घर में रखी जुनी चांदी की जीप्रात निकर पराद हो गए खबर आईसीन जिली के गेरत गंज सेज अखक साथवी की छात्र पवन से इनको स्कूल में तिलख लगा कर उस समय महंगा पड़ गया जब स्कूल की सिक्षिकान बाहरी लड़कों से पवन से इनकी पिटाई करवा दी पिटाई से छात्र पवन भी हो शुग गया गेरत खरदी मामली के जानकारी लगते स्टेक्षन रूट थानप्रभारी अपनी टीम के साथ घटनेस्थल पहुंची थानप्रभारी निकीता विल्सन ने बताया दोनों पती पत्नी के बीच किसी बात को लेकर जबरा हुआ था चूट अधिक लगने से महिला की घटनेस्थल पर बिचवाया फिल्हाल पुलिस ने मर्ग कायम कर मामली की जानच शूरू कर दी है इंदौर पुलिस को बड़ी सफ़कता मिली अपराद मुक्त इंदौर की मुहिम के तहत राजजी इंदर नगर पुलिस ने छे जोडी के मामलों का खुलासा करती हुए तीन आरोपियों को ग देश के सबसे सुच्छे शहर इंदौर ने एक बार पर जागुपता की मिस्साल पीश की है दरसल रविवार को गड़ीश वसर्जन हुआ था जिसमें लिगम इंदौर द्वारत तयार की गए परेवर्ण है तैशी कुंडो में भगवान गड़ीश की प्रतमा का वसर्जन क किया गया वहीं दौर के सांसर शंक लालवानी ने भी गड़ीश वसर्जन अपनी कारेले परिसर में ही पानी की टंखी में किया इंदौर में बढ़ रहे सडक हाथों को देखते हुई युबकनी भगवान गड़ीश का भीश बना कर लोगों को यातायात नियमों को पालन करने की समझारिशती बता दी कि स्पेशल ट्रेफिक गुप समय समय पर लोगों को ट्रेफिक नियमों की बारे में बताने के लिए के समय समय पर इसे कार्फिरम करता है लोगों को यातायात नियमों के पतिक जागरूप करता है मुक्ष की प्राप्ति के मार्गों को आत्मसाथ करने के लिए अग्रही करती हुए कहा कि तीर्थ दर्शन करवाने का फल बहुत ही उत्तम है जो मुक्ष मार्गों पर असर करता है नेपनगर के चांदनी बोर्स और वोड पर हुई लूट का मुक्ष आरूपी को पकरने गए प्रशासने कमने पर अग्यात लोगों ने तीर और गुलेल से हमला बोल दिया जिसमें ठाना प्रभारी सहथ 5 पुलिसकर में घायल हो गए आलगी प्रशासन दुआरा फिर से चुडिया पानी जंगल में दविश दे कर आरूपी को पकरने की खुशिश की गई लेकिन आरूपी मौके से फराथ हो गए कुट्ता थाना प्रांगर्ण में नबागत पुलिस स्दिक्षक सुनी जयन का सभी पुलिस कर्णियों ने स्वधत किया है ASP, CSP, सभीतिकार्व ने बारी-बारी से पौधर उपन किया, साथ ही सभा से कम से कम एक पौधा लगाने की अपित्वी कि कांकेर में नवनेवित, यूनिपाइड कंट्रूल रूम और CCTV केमरों को शुबार अबर किया, जलम ख्यालाई की थाना परेसर में सिक्योर कांकेर मिशन के तहत, मधायक्षी शुपालश्वारी ने उद्खाटन किया, बता दें, रगतार बढ़ते आपराधेक मामलों और चूरियों की घटनाओं को रूकने के लिए पूरे शहर में 82 CCTV लगाए गया, जिससे शहर में आने जाने वालों पर 24 घंदे के लगार रखी जाए गया, जान्जब में देवरी कुर्द से आरुपियों को ग्रफतार किया, विश्वर प्रसिद बस्तर दशेरा की बेगा, जिहद महतुपून रस्म डेरी कड़ाई सिरहा सार भवन में बड़े दूंदाम से संबनूइस रस्म कुतुबा करने, वित्रा पाटी पलगनाप के वीरनवाल गाउं मुखे मंत्री बुपेश बगेने, अविवार को वर्चुल मातेम से लूप नर्वान बुर्बा की एक सुचावालीस करोड़ पंचान्वी लाग पैतालिस रजार रुपास कारियों का भूमूद पूजन किया, वित्रान गाउं को कलेक्टर सबगार में कारेक्रम आज़ु रामपूर में मुखमंत्री बुपेश बगेल ने एक सु साथ करोड च्यालिस लाग के विबन्य वकासकारियों का भूमी पूजन किया, कलेक्टरी सबगार पुश्मयाजित कारेक्रम में कलेक्टर इंदुरुजीत सिंग ने चानकारी देती वगता, सूला विबन्य वकासक करति के जरीकिया पिजनवार के स्योहार थाना शेत्र में हुई विजुर्गी की हत्या का खुला सकत्यों पुलिस ने आरुपी को ग्रफतार कर लिया दरसल 15 सितमर की रात पैजुला पुर गाउं में एक अस्ती वर्षिय महिला की हत्या कर दी गई थी पुलिस के मताविक आरुपी चूरी के र पिंद्र जैसवाल ने प्रेस का सरकार के उपलब्धियों को गिनाया मंत्री जैसवाल ने पूर्व सरकारों पर निशानव भी साधा विश्री सरकारें परिवारबाद और जातिवाद के लिए काम करती थी प्रतप्रदेश विधानसवाद चुनाव 2022 को लेकर समझपादी पार्टी ने अपनी तैयारियां अपतेश कर दी हैं सिको लेकार बांदा में सपका प्रबुद समेलन का आयूजन हुआ जिसमें उचहरा विधानसवा शेत्र से विधायक और पूर्व मंत्री मनुष पांडी समीत कई बड़ी चाहरे शामित हुए लखीमपूर खीरी में वनवभाग की टीम को बड़ी सपलता मिली है वनवभाग की टीम ने दुद्वार रिवर रिजर्व शेत्र में जंगली सुवर के मास के साथ एक शिकारी को धर्दबुचा जिसके कबजे से करीवाट फिलो माद परामत किया पलाल आरूपी के खलाब वने अधिनियम के तहट मामला दर्स कर उसे न्याग हिरासत में भीज़ दिया गया है विजनौर जनपत के नजीवबाद में प्रात्मिक स्वासिकेंद्र पर सरकार की यूजराओं के अनुसार आरूप की मेले का आज़न किया जिसका शुबारं चौधरी विक्राम सिंग्भोवी ने किया इस मेले में गर्वती महिलाओं की ब्लड की जाच की गई और लोगों का नेतर परिक्षन किया इसके साथ ही सभी मरीजों को निशिल के दवाईयां भी वित्रुत की रहे शाहरुख कान डारेक्टर अटली की फिल्म लायन को लेकर शर्षा में है अब शाहरुख कान ज्रुल्द हीराज कुमार हीरानी की अपकमिंग फिल्म में नजर आने वाले हैं प्रोट्स के मताबिक फिल्म में उनकी जोड़ी तापसी पनू के साथ नजर आएगी वहीं फिल्म की स्क्रिप्ट को लोग कर दिया गया और ये फिल्म मुई 2022 तक फ्लोर पर आ जाएगी बॉलिवुड के मशूर अभी ने था सुन्ग सूथ का कानपोर के रिच समू से कनेक्शन मिलने की बात सामने आई कहा जा रहा है सुन्ग सूथ पर परजी लोन लेकर पैसे निगेश करने का मामला है रिच क्रूप के ठिकानों पर आएकर विभाग की अधिकारी लगता चाप मार रहे हैं इसी चापे के दौरान आएकर विभाग को बुगास इन्वाइस जारी करने और उन्हें पेचने के सुरक में ले है सल्मान खान का रियलिटी शो बिग बॉस पनभा इस समय सुरक्यों का हिस्सा बना हुआ है फैंस को शो से जल्द शुरू होने जा रहे हैं दो अक्टूबर से शो टीवी पर शुरू होने जा रहा है इस समय कई सलेप्स के नाम सामने आ रहे हैं जो शो का हिस्सा बन सकते हैं रिपोर्ट्स की वाने ये रिष्टा क्या कहलाता है फेम मुहसिन खान को शो ओपर किया गया है पॉन फिल्मों की कारुबारी राज कुंद्रा ने दो साल में अपने एप के यूजर्स तीन गुना और मुनाफा आठ गुना बढ़ाने का प्लान बनाया था वे अपनी 21 फिल्मों को पूरा कलेक्शन आठ करोड 84 लख रुपए पे विचना चाता था उसके एक एप पर पावंदी लगए तो उसने पूरा एप भी बनवा लिया था उन्डरा डिजीटल मीडिया से अवे तरीकी से पैसा कमाने के सारी प्रत्रे आजमारा था अक्रिस गंगनार रनौत की फिल्म थलाई भी 10 सेतंबर को रिलीज हुए थी ये फिल्म तमिल नाडू की पूर्व मुकंत्री जहल लिधा की बार पे खैक गंगनार रनौत प्लमें जहल लिधा की केरदार में नजर आएं थी वहीं हिमाचल प्रदेश के पूर्वी मुकंत्री शांता कुमार ने भी फर्मे जैल अलिता का किवदार शांदार तरीके से निभाने के लिए कंगना की जम कर तारिफ की कई सारे रियालिटी शो में नजर आचो कि देवयागरवाल ने सबसे जादा वोट हासिल करते हुए रियालिटी शो बिग बॉस ओडिटी की ट्रॉफी भी अपने नाम कर ली करन जोहर ने 18 सितंबर गुए शो के पनाले में दिवयागरवाल को शो का विनर घूशित किया जिनका मुकाबला कोरियो ग्रापर निशान्त भटिस सिथा ट्रॉफी के साथ लेपया को इनाम के तौर पर 25 लाग रुपए भी मिले हैं Seven Brides for Brothers के हौवर्ट के साथ अपनी मधूर आवास से सबका दिल जीतने वाली और रोयल बैडिंग में स्टायर के साथ डांस से सबका दिल जीतने वाली जैन पावेल का 92 साल के मुवे में निधन हो गया भूचपूरी फिल्मों में गाय की से लेकर अभिनाय और राजुनीती तक पहुँच कर सफलता पाने वाले मनुष्टिवारी ने जीवन में कई उतार चड़ाओ देखें मनुष्टिवारी को वच्पन से ही गाय की का बड़ा शौक था अपने इसी शौक पर चलते उन्होंने अपने कॉलिज की दिनों से ही गायन चुरू कर दिया था मनुष्टिवारी ने हिंदी में में बनारस हिंदू इनिवरॉस्टिवारी से लेकिन अस्पताल में शक्स की मौत हुए जहां अब रजद बेदी ने कहा राजेश्ट के निधन के बाद वो उनकी परिवार को आर्थिक मदद पहुँचाने की हर संभव को शिशका रहे है